नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंजनी और आप सबों का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूं कि budhwar ka vrat हमें किस तरीके से किया जाना चाहिए और बुधवार के व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जय श्री गणेश। बुधवार व्रत विधि और विधान से किया जाए तभी फलदायी सिद्ध होता है। बुध ग्रह को शांत करने के लिए budhwar ka vrat किया जाता है। शिक्षा, त्वचा रोग, बुद्धि और व्यापार आदि में प्रगति के लिए budhwar ka vrat किया जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा शुभ और फलदायी माना गया है। बुधवार व्रत में भगवान गणेश की पूजा का विधान है। बुध संबंधी व्रत विशाखा नक्षत्र युक्त बुधवार को प्रारंभ करना चाहिए और लगातार सात बुधवार तक यह व्रत करना चाहिए। पहले भगवान गणेश के साथ नवग्रहों की पूजा करनी चाहिए। बुधवार व्रत के दौरान भागवत महापुराण का पाठ अवश्य करें। बुधवार व्रत को शुक्ल पक्ष आने वाले पहले बुधवार से शुरू करना चाहिए। बुधवार व्रत करने से व्यक्ति के जीवन में सुख, शांति और धन धान की कमी कभी नहीं होती है। बुधवार के दिन सुबह सुबह आपको स्नान आदि करके पवित्र हो जाना चाहिए। उसके बाद भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। व्रत करने वाले जातक को हरे रंग की माला या वस्त्रों का धारण जरूर करना चाहिए। भगवान गणेश की मूर्ति के साथ साथ आपको शंकर जी की मूर्ति की भी पूजा करनी चाहिए। पूरे दिन फलाहार से ही व्रत रखना चाहिए। शाम के समय संध्या आरती करके एक समय आप बिना नमक का भोजन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप budhwar ka vrat कर रहे हैं तो आपको नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। सेंधा नमक भी आप अगर नहीं खाते हैं तो वो ज़्यादा शुभ होता है। बुधवार का जो व्रत होता है वो ज़्यादा फलदायी होता है। बुधवार के व्रत में हरे रंग के वस्त्रों, फूलों और सब्जियों का दान दान जो है वो ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा आपको हरे रंग के वस्त्र भी पहनने चाहिए। हरे रंग के जो फूल है वो भगवान गणेश की मूर्ति पे आप चढ़ाएं और उसके अलावा आपको हरे रंग के फल या फिर हरे रंग की जो सब्जियां होती हैं ना, उसी का सेवन भी करना चाहिए। मतलब है कि आपको यही सब रेसिपी जो है वो बना करके खानी भी चाहिए। तो इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, आप चाहें तो उन सभी को चेक कर सकते हैं। बुधवार के व्रत में एक समय दही, मूंग की दाल का हलवा, हरी मूंग की दाल का हलवा यहाँ पे आपको खाना चाहिए। और अगर हरी मूंग की दाल नहीं मिलती है तो फिर आप पीले वाली जो मूंग की दाल होती है वो भी खा सकते हैं, या फिर हरी सब्जियां जो होती है ना उसी का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा आप बुधवार के दिन मांस मछली का सेवन बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आपके घर में कोई budhwar ka vrat कर रहा है तो घर में मांस मछली बिल्कुल ना बनाए, बिल्कुल भी ना खाएं। उसके अलावा आपको बुधवार के दिन मसूर की दाल, प्याज, लहसुन इन सभी चीज़ों का भी सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये सारी चीज़ें किसी भी व्रत में पूरी तरह से वर्जित है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल पे बने रहिएगा, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं आप लोगों के लिए हमेशा लेकर के आती रहती हूँ। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ मेरे चैनल पे। जय श्री गणेश।